हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए Indo Chinese recipe chickencrispy. जी हाँ, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस और मज़ेदार रेसिपी भी है। ये एक चाइनीज़ Starter recipe भी है। ये इंडिया में भी Starter के रूप में भी बहुत ही फेमस है। इसको हम रेस्टोरेंट स्टाइल बहुत ही ईजिली घर पे बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए बोनलेस चिकन ब्रेस्ट का पीसेस है, ये हमने एकदम बोनलेस ले लिया है, इसमें बिल्कुल भी हड्डियाँ नहीं है। अब हम इसकी पतली पतली पीसेस बनाएंगे क्योंकि ये जो है थोड़ा थिक है। देखिए इस तरह से पहले हम इसको बीच में से कट कर लेंगे और ऊपर से जो ये मोटा है इसको हम एकदम थिक कर लेंगे, यानी पतला कर लेंगे। इसको हमने यहाँ पर टू पीसेस में कट कर लिया है और यहाँ से हमने इतना पतला कर लिया है इसे। अब हम इसके फिंगर के जैसे लंबे लंबे पीसेस निकाल लेंगे। इस तरह से देखिए हम कट कर लेंगे। तो सभी पीसेस हम इसके इस तरह से निकाल लेते हैं क्योंकि chickencrispy इसी तरह से बना हुआ होता है, यानी कि एकदम लंबे लंबे पीसेस में। तो सभी चिकन के हम ऐसे पीसेस बना लेंगे पहले, उसके बाद हमें चिकन को मैरिनेट करना है। देखिए इस तरह से हमने सभी चिकन के पीसेस बना लिए हैं। चिकन यहाँ पर रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए हमने इसको दूसरे एक बर्तन में रख लिया है चिकन को, जिसमें हमें मैरिनेट करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक अभी हम मैं इसमें हाफ टी स्पून डाल रही हूँ क्योंकि हमें नमक स्टार्टिंग में कम डालना है, क्योंकि हम इसको टू बार मैरिनेट करेंगे। यहाँ पर नमक के बाद हमने डाला इसमें ब्लैक पेपर पाउडर। आपके पास वाइट मिर्च पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। वन टीस्पून मैंने इसमें विनेगर डाला, हाफ टी स्पून मैं इसमें डालूँगी soy sauce. अगर आपके पास डार्क soy sauce नहीं है तो लाइट soy sauce भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे पास डार्क soy sauce था इसीलिए मैंने इसको हाफ टी स्पून डाला। वन टीस्पून हमें इसमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट, लेकिन मैं यहाँ पर नहीं ऐड कर रही हूँ। चिकन को मैरिनेट करके आप बीस से पच्चीस मिनट के लिए अलग रख देंगे। अब हमने ले लिया है दूसरा एक पैन, इसमें हम लेंगे cornflour. यहाँ पर मैं चार टेबल स्पून जो है cornflour ले रही हूँ। देखिए टू थ्री, एक और ले लेंगे। और इसका आधा हमें लेना है मैदा। जितना हम cornflour लेंगे उसका आधा क्वांटिटी में हमें मैदा लेना है। तो मैदा मैं लूँगी टू टीस्पून। अब मैं इसमें ऐड करूँगी black pepper powder half teaspoon और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, क्योंकि नमक हमने चिकन मैरिनेट करते हुए भी ऐड किया था। और वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे मेन इंग्रेडिएंट्स है बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा का बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, बेकिंग पाउडर वहाँ पे मैंने वन टीस्पून ऐड किया है। अब हम डालेंगे वन एग, एक अंडा हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप चाहे तो इसका येलो वाला भाग ना डालें, लेकिन मैं इसमें पूरा अंडा डाल रही हूँ। वन से टू टीस्पून हम डालेंगे इसमें ऑयल।
कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं खाने में। अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक इसका घोल बना लेंगे। घोल जो है आपको ज़्यादा थिक नहीं बनाना है और ना ही ज़्यादा पतला बनाना है। अगर आप इसका बैटर जो है ज़्यादा थिक रखेंगे तो जब हम चिकन को फ्राई करेंगे तो उसकी लेयर जो है वो बहुत मोटी हो जाएगी और क्रिस्पी नहीं हो पाएगी। तो इसीलिए आपको जो बैटर रखना है वो ना तो ज़्यादा थिक रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है कि इतना पतला हो जाए कि उसमें चिकन जो है तुम्हारा दिखने लगे और वो क्रिस्पी ना होए। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आपको देखना है कि कितना थिक रखना है हमें, ना तो ज़्यादा पतला रखना है और ना ही ज़्यादा इसको हमें गाढ़ा रखना है। एकदम मीडियम प्रोसेस पे आपको इसको घोल लेना है। देखिए इस तरह से। देखिए हमारा पैटर्न रेडी हो गया है। चिकन मैरिनेट किया हुआ 20 से 25 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको भी इसी में ऐड कर लेंगे, यानी कि साथ में हम इसके मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर ले ताकि जो cornflour और मैदा का पैटर्न है वो अच्छे से चिकन पर लग जाए। अब हमें क्या करना है, इसको फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन गैस पर रख दिया है, उसमें ऑयल जो है वो भी गर्म हो गया है। मीडियम हाई फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे। तो एक एक जो है चिकन पीसेस लेंगे और अब हम डालेंगे ऑयल में। देखिए किस तरह से हमें इसको फ्राई करना है, इस तरह से लेंगे और एक बार ऐसे ही हमें छोड़ देना है फ्राई करने के लिए। आप ध्यान दें मैं किस तरह से डाल रही हूँ, ये जो प्रोसेस है बहुत ही मैंने इस तरह से आप पहले इसको थोड़ा चलाएंगे और फिर इसको फ्राई करने के लिए डाल देंगे। ऐसे ही सभी चिकन पीसेस हम फ्राई कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तभी ये क्रिस्पी होगा। दोस्तों हम बना रहे हैं क्रिस्पी चिकन, तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें इसको हाफ फ्राई करके निकाल लेना है, क्योंकि हम इसको डबल फ्राई करेंगे तभी ये ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो देखिए एकदम लाइट कलर में ही हम इसको पहले निकाल लेते हैं, क्योंकि हम इसको दो बार फ्राई करेंगे। जब इसकी एक बार चटनी रेडी हो जाएगी तब हम इसको दोबारा दूसरे गैस पर फ्राई करेंगे और एक तरफ जो है हम इसकी चटनी को रेडी करेंगे। तो हम हाफ फ्राई करके सभी चिकन पीसेस को निकाल लेते हैं। तो आइए हम इसकी स्टार्ट करते हैं सॉस बनाना। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून ऑयल गर्म कर दिया है और उसमें मैंने चॉप किया हुआ डाला है अदरक और लहसुन। वन टीस्पून अदरक है, वन टीस्पून लहसुन है। इसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था और इसको हमें हल्का सा ही सौते करना है, ज़्यादा तेज़ फ्राई नहीं करना है। अब हम इसी स्टेज पे डाल देंगे स्प्रिंग ऑनियन के आगे वाला पार्ट और यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें बारीक कट की हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च इसमें तीनों कलर की यूज़ की जाती है, येलो भी, रेड भी और ग्रीन भी। अगर आपके पास नहीं है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। मैंने सिर्फ ग्रीन कलर की ही शिमला मिर्च इसमें ऐड की है। देखिए शिमला मिर्च भी थोड़ा सौते हो गई है ऑनियन के साथ में। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ नमक। हमें डालना है सिर्फ एक से दो चुटकी स्वाद अनुसार, क्योंकि अब जो हम सॉसेस बनाएंगे उन सभी चटनियों में भी नमक होता है। तो यहाँ पर हम डालेंगे इसमें वन टीस्पून शेजवान सॉस। वैसे तो इसमें घर पे बनाई हुई कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट डाला जाता है, अगर वो नहीं है आपके पास तो आप इजी बनाने के लिए इसमें शेजवान सॉस का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल बनानी है तो आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट ज़रूर ऐड करें। टू से थ्री स्पून हम इसमें डालेंगे टमाटो केचप और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे chilli sauce. और उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है half teaspoon dark soya sauce और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे विनेगर। और इन सभी सॉसेस को डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून विनेगर भी ऐड कर दिया है और इन सभी सॉसेस को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पर स्लो रखना है। अब यहाँ पर स्लो फ्लेम पर इसको पकने देते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून cornflour और यहाँ पर मैं इसमें ऐड करूँगी एक कप पानी और इसका घोल बना लेंगे हम। एकदम पतला सा हमें इसका घोल बना लेना है cornflour का। और अब जो है ये घोल को हम डाल देंगे। सॉसेज जो है अच्छे से बन रही है, देखिए। अब हम इसी में डाल देंगे cornflour का घोल और इसको चला देंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर दें। जब गैस की फ्लेम हाई हो जाए तब आप इसको चलाते रहे, इसको स्टिर करते रहना है। ये एकदम से गाढ़ा और थिक हो जाता है। तो सॉस हमारी रेडी हो चुकी है। गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं स्लो। दूसरी तरफ जो है मैंने ऑयल गर्म करने रख दिया था। मैं दोबारा से जो है चिकन फ्राइज़ कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। देखिए मैंने दोबारा से चिकन ऑयल में डाल दिया है और हम इसको जल्दी से फ्राई करके निकाल लेते हैं golden कलर में। ये देखिए अब हम निकाल लेते हैं। डबल से हमने फ्राई किया है और ये बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं। अब हम जो है इसको सॉसेज में डाल देंगे क्योंकि हमारी सॉस रेडी हो चुकी है। तो चिकन मैंने सॉस में डाल दिया है और यहाँ पर जो है हम गैस की फ्लेम को एकदम स्लो रखेंगे। इसको हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारी सॉसेज जो है चिकन को लग जाए। और अब हम जो है गैस की फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देंगे क्योंकि हमारा chickencrispy रेडी हो चुका है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो जल्दी से फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो कैसी लगी, आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.